तो ये हमारी कटहल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार हो गई है। ये आप देख सकते हैं कटहल भी एकदम सही से पके हुए हैं, ग्रेवी भी एकदम सही है और कलर भी कितना बढ़िया है।
हे एवरीवन, मैं हूं Kabita और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी। कटहल खाना बहुत लोगों को पसंद होता है, लेकिन लोग सोचते हैं कि इसे कट करना बहुत मुश्किल है या फिर इसे बनाने के लिए हम कौन सा तरीका अपनाएं जिससे ये बहुत टेस्टी बने। सिंपल तरीके से बनाएंगे, बनाना बहुत आसान है और साथ में ये कटहल को कट कैसे करते हैं उसका भी तरीका मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो कटहल को कट करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि सरसों तेल का इस्तेमाल करेंगे। सरसों तेल की जगह आप नॉर्मल तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब कटहल को कट करते हैं ना तो इसके अंदर से वो एक गोंद जैसा मटेरियल निकलता है जो कि हाथों पे चिपकता है। तो उससे बचने के लिए अगर आप हाथों को तेल से ग्रीस कर लेंगे तो ये चिपकेगा नहीं। तो मैं यहाँ पे नाइफ से इसे कट कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे छोटा कटहल इस्तेमाल किया है, ये टेस्टी ज़्यादा होता है, लेकिन अगर आप अचार वगैरह बनाना चाहते हैं तो बड़े कटहल का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे ये जो कटहल का दूध बोलते हैं इसे, ये जो निकल रहा है ना, तो इससे बचने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा कि थोड़ा सा सरसों का तेल हाथों पे लगा लें और इसके बाद आप इसके पीसेस कर लें और इसके बाद इसका छिलका निकाल लें। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसे काट लेंगे और इसके बाद इसके इस पार्ट को निकाल देंगे और इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। कटहल काटने के बाद वो तुरंत ही काला होने लगता है, तो आप उसे काटने के बाद तुरंत पानी में डाल दें।
अब हम इस कटहल को पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे नल के नीचे, ताकि इसका जो स्टिकनेस है वो ख़त्म हो जाए। अब हम चलते हैं इसे उबालने के प्रोसेस में। तो इसे उबालने के लिए आप इसे डायरेक्ट प्रेशर कुकर में डाल दें और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी। पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बस कटहल का जो बेस है वो भीग जाना चाहिए। एक छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और उसके बाद कुकर का ढक्कन बंद करके हाई फ्लेम पे हमें एक सीटी आने तक उबाल लेना है। एक से ज़्यादा सीटी नहीं लगाएं, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाएगा। तो जैसे पहले सीटी लगी, गैस को बंद किया मैंने और इसके बाद इसे ठंडा हो जाने देंगे। तब तक हम क्या करेंगे ना कि यहाँ पे बाकी चीज़ें मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने 400 ग्राम प्याज लिया है, इसके साथ 25 ग्राम लहसुन और 4 इंच अदरक लिया है। तो अदरक और लहसुन को न क्रश कर लेना है और प्याज को डायरेक्ट सब्जी में इस्तेमाल करना है। आप चाहिए तो अदरक लहसुन का रेडीमेड पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कुटा हुआ लहसुन अदरक जो है ना वो बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है। तो यहाँ पे प्रेशर कुकर ठंडा हो चुका है, हम इसे खोल लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि कटहल को मैंने कितना पकाया है। तो ये स्पून से या फिर हाथों से ऐसे चेक कर ले, ये देखिए बस थोड़ा सॉफ्ट कर लेना है ऐसा। तब हम क्या करेंगे कि इस कटहल को एक बर्तन में निकाल लेंगे, पानी इसका नहीं फेंकना है।
तो यहाँ पे मैंने कटहल को निकाल लिया है, इसे अलग रख दें और ये जो पानी बचा हुआ है ना इसे भी निकाल के रख देंगे, फेंकेंगे नहीं। अब मैंने कुकर को क्लीन कर लिया है और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। आप चाहिए तो दूसरा Cooking oil इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप खाते हैं। सरसों के तेल में ये ज़्यादा टेस्टी बनता है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा ये उबला हुआ कटहल डाल दें और इसके बाद इसे दो मिनट के लिए फ्राई कर लें। फ्राई करने से कटहल की जो सब्ज़ी है वो ज़्यादा टेस्टी बनती है। दो मिनट बाद हम देखेंगे कि कटहल हमारा फ्राई हो चुका है। ये देखिए, तब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे मैं सेम बाउल में निकाल लेती हूँ।
कटहल को फ्राई करना ऑप्शनल है। अगर आप इसे कम तेल में बनाना चाहते हैं तो आप इसे बिना तले, मतलब प्याज वगैरह डालें ना उसके बाद भी आप इसे डाल के बना सकते हैं। फ्राई करने से स्वाद थोड़ा बढ़ जाता है, लेकिन कम तेल में भी ये बनता है।
अब हम क्या करेंगे कि सेम कुकर में वापस तेल डालेंगे। आप चाहिए तो कुकर को क्लीन कर सकते हैं, लेकिन ये तेल का ही इसलिए मैं चेंज नहीं कर रही हूँ और मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए थोड़े से कटहल चिपके हुए हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी इलायची ऐसे तोड़ के, एक से डेढ़ इंच ऐसे दालचीनी डाल दें, आठ से दस साबुत काली मिर्च डाल दें, दो तेज़पत्ता डाल देंगे और इसके साथ एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। इन सबको तेल में भून लें। जैसे ही जीरा जो है वो पक जाएगा हम इसमें क्रश किया हुआ ये अदरक और लहसुन डाल देंगे। ये देखिए, पहले इसे तेल में डाल के भून लेना है, उसके बाद प्याज डालना है। तो यहाँ पे अदरक और लहसुन को हम थोड़ा सा पका लेंगे। जैसे ही अदरक लहसुन पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो अदरक और लहसुन को ना पहले तेल में पका लेने से उसका फ्लेवर जो है वो तेल में आ जाता है और सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी बनती है। तो प्याज को मैंने ऐसे लंबाई में काटा है। प्याज को ऐसे अदरक लहसुन के साथ मिक्स करें और उसके बाद 12 से 13 मिनट तक आराम से पकने दें। हमें प्याज को पूरा गला लेना है, तो पैन को कवर कर दें और गैस का फ्लेम लो कर दें। बीच बीच में आप इसे मिक्स करते रहें ताकि ये जले नहीं। तो यहाँ पे प्याज जो है जब तक पक रहा है ना तब तक हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो सूखे मसाले को हम पानी में भिगो देंगे। तो यहाँ पे दो छोटे चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है, एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर ले लेंगे, एक छोटा चम्मच हम इसमें Garam masala powder ले लेंगे, एक छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर ले लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे भिगो के दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे जब तक प्याज हमारा पक रहा है। अगर आप सूखे मसालों को पानी में ऐसे थोड़ी देर के लिए सोक कर देते हैं, उसके बाद सब्जी में डालेंगे तो इसका टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पे प्याज जो हमारा है वो अच्छे से भुन गया है। ये देखिए इसकी जो क्वांटिटी है वो एकदम कम हो गई है, जितना हमने लिया था ना उसका वन थर्ड हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे ये मसाले जो हमने बना के रखे हैं। तो यहाँ पे ये मसाला डाला मैंने। मसाला डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे और मसाला के साथ प्याज को दो मिनट और भुनेंगे। हम इस सब्ज़ी में टमाटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे और आप भी ना करें। टमाटर से इसका टेस्ट जो है वो पूरा चेंज हो जाएगा। आप सिर्फ इसे प्याज वाली बनाएं, ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो यहाँ पे मसालों को हमने प्याज के साथ भून लिया है, ये आप देख सकते हैं।
तब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ कटहल। कटहल डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च। सब्जियों में आप हरी मिर्च का इस्तेमाल करें लाल मिर्च की जगह, उससे ये हेल्दी भी होता है और टेस्टी भी होता है। लेकिन अगर आप पार्टी वगैरह के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप करके इसकी जगह लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि लाल मिर्च से सब्ज़ी जो है वो दिखने में ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन हमें ना टेस्ट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप हरी मिर्च का इस्तेमाल हर सब्ज़ी में करें। तो अब हम इसे ढक के दो मिनट और पकाएंगे। तो यहाँ पे कटहल मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो एक कप के करीब पानी डाल दें। तो कटहल को उबालने में जो पानी मैंने इस्तेमाल किया था वही पानी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। पानी और नमक डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे एक सीटी और पकाएंगे। ध्यान रहे कटहल को हमने उबाल के रखा है तो बहुत ज़्यादा नहीं पकानी है। दो सीटी उबालने में और एक सीटी यहाँ पे मतलब मसालों के साथ। तो अब हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आने तक और पकाएंगे। एक से ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है, इस बात का ध्यान रखें। जैसे ही प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा हम इसे सावधानी से खोल लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्जी का कलर और टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। तो लास्ट में हम इसके ऊपर एक चम्मच घी और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे।
और अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। दिख रहा है ना मज़ेदार।
तो ये हमारी कटहल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार हो गई है। ये आप देख सकते हैं कटहल भी एकदम सही से पके हुए हैं, ग्रेवी भी एकदम सही है और कलर भी कितना बढ़िया है।
तो ये मेरी थाली में, वाह, ट्राई कीजिएगा।